Hello friends, welcome to my channel madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ सुपर टेस्टी mutton curry बनाने का एकदम नया, अलग और आसान तरीका शेयर कर रही हूँ, जो आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये साढ़े सात सौ ग्राम Mutton लिया है। तो सबसे पहले हम Mutton को अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लेंगे। Mutton को मैंने यहाँ पर अच्छे से तीन से चार बार धो लिया है और इसके अंदर जितना भी पानी था उसको हमने अच्छे से रिमूव कर दिया है। Mutton के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो चलिए पहले अब हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम मिक्सर जार में 15 से 20 कलियां लहसुन की डालेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और दो से तीन हरी मिर्च को इस तरीके से काट कर डाल देंगे और हमें इनका एक फाइन पेस्ट बनाना है। और यहाँ पर देखिएगा हमने इनका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है, ये देखिएगा। अब सबसे पहले हम Mutton को एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे और इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। दो चम्मच भरकर हम इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच गरम कर कर सरसों का तेल। तो यहाँ पर हमने देखिएगा कच्चा सरसों का तेल नहीं डालना है, तेल को हम हल्का सा गरम करेंगे और उसके बाद डालेंगे। इस तरीके से तेल डालने से Mutton में बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा। और चलिए अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो Mutton को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से देखिएगा मसालों के साथ मिक्स करना है ताकि Mutton के ऊपर मसालों का अच्छी तरीके से कोट हो जाए, चारों तरफ मसाले Mutton पर अच्छे से लग जाएं जब तक हमें Mutton को इस तरीके से चलाते हुए मिक्स करना है। और यहाँ पर देखिएगा मसाले Mutton के ऊपर अच्छे से लग गए हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से Mutton पर मसाले लगे हैं। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो गैस पर हमने पहले ही प्रेशर कुकर को रख दिया था और इसमें हमने आधा कप सरसों का तेल डालकर इसको अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे खुशबू के लिए। तो यहाँ पर देखिएगा हमने एक चम्मच जीरा लिया है, पंद्रह से बीस काली मिर्च लेंगे, एक पीस हमने यहाँ पर ये जावित्री का लिया है, तीन से चार लौंग लेंगे, एक पीस हम यहाँ पर देखिएगा दो इंच का दालचीनी का लेंगे, तीन हरी इलायची लेंगे, एक बड़ी इलायची लेंगे और दो से तीन तेज पत्ता लेंगे। इन सभी को हम तेल में डाल देंगे। और इस टाइम पर देखिएगा हमने गैस की फ्लेम को लो कर दिया था ताकि मसाले एकदम जले ना। लो फ्लेम पर हम सभी मसालों को अब आधा मिनट के लिए भूनेंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो तेल के अंदर अच्छे से आ जाए। और मसाले भी देखिएगा अब अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज की प्याज को देखिएगा इस तरीके से पतला पतला स्लाइसों में काट लिया है। तो चलिए इनको भी हम तेल में डाल देंगे। और अब लो टू मीडियम फ्लेम पर प्याज को हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। प्याज को हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है जब तक कि प्याज पर एक बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए, जब तक हम प्याज को भूनेंगे। और प्याज को हमें यहाँ पर देखिएगा लगातार चलाते हुए ही भूनना है, उसको हमें छोड़ना नहीं है। और अब देखिएगा प्याज हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गई है, प्याज पे बहुत ही अच्छा सा एक गोल्डन कलर आ गया है और प्याज भी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गई है। ये देखिएगा इस पर कितना अच्छा कलर आया है। अब हम इसमें मैरिनेट करे हुए Mutton को डाल देंगे।
और Mutton को भी देखिएगा प्याज के साथ हम चलाते हुए दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भूनेंगे। तो यहाँ पर पहले हमें Mutton को हाई फ्लेम पर भूनना है दो मिनट के लिए, वरना Mutton जो है वो पानी रिलीज करने लगेगा। तो यहाँ पर हमें अभी Mutton से पानी को नहीं रिलीज करना है, बस Mutton को हमें अभी दो मिनट के लिए ही भूनना है। तो Mutton को भूनते हुए देखिएगा लगभग दो मिनट हो गए हैं और Mutton जो है काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गया है। तो अभी गैस की फ्लेम को हमने बिल्कुल लो कर दिया है और Mutton को हम ढककर कम से कम आठ से दस मिनट के लिए भूनेंगे और बीच-बीच में ढक्कन हटाकर हम इसको चलाते भी रहेंगे, वरना Mutton जो है वो नीचे लग सकता है। और ये देखिएगा हमने इसका ढक्कन हटा दिया है और Mutton ने देखिएगा पानी रिलीज करना शुरू कर दिया है। अब जो इसमें प्याज है और Mutton है दोनों अपना पानी रिलीज करेंगे तो उसी पानी में हमारा जो Mutton है वो भुनकर तैयार होगा और Mutton सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो चलिए देखिएगा हमने इसको एक बार और अच्छे से चला दिया है, तो फिर से हम इसको ढक देंगे और लगभग आठ से दस मिनट के लिए भूनेंगे। और लो फ्लेम पर Mutton को भूनते हुए यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गए हैं और पंद्रह मिनट के बाद ये देखिएगा Mutton हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है और Mutton जो है वो सॉफ्ट भी होने लग गया है। तो यहाँ पर देखिएगा इसने ऑयल को बिल्कुल रिलीज कर दिया है, तो इसका मतलब है कि हमारा जो Mutton है बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो हम यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। मसाले हमने पहले भी डाले हैं तो इस बात का ध्यान रखें। और साथ ही में आधा चम्मच हम यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। ये तीखी कम होती है और इससे कलर भी बहुत ही अच्छा आता है। और आधा चम्मच हम यहाँ पर तीखी वाली लाल मिर्च डाल रहे हैं। तो तीखा आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर जीरा पाउडर डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। हमने नमक पहले भी डाला है तो अभी हम कम डाल रहे हैं। और एक बार फिर से हम सभी मसालों को Mutton के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए हम सभी मसालों को भूनेंगे। मसालों को भूनते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं और मसाले हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने एक बड़े साइज़ के टमाटर का पेस्ट बना लिया था, आप काट कर भी डाल सकते हैं। और अब इसको भी देखिएगा हम Mutton के साथ पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर को भी हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है, जब तक कि टमाटर का कच्चापन है वो अच्छे से ना निकल जाए, जब तक हम Mutton को टमाटर के साथ भूनेंगे। और अब टमाटर का पेस्ट भी अच्छी तरीके से Mutton के साथ मिक्स हो गया है। तो अब हम इसको भी ढकेंगे और पाँच मिनट के लिए इसको ढककर भूनेंगे, जब तक कि टमाटर का जो कच्चापन है वो न निकल जाए, जब तक हम इसको भूनेंगे। तो टमाटर को भूनते हुए भी देखिएगा पाँच मिनट हो गए हैं और टमाटर भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है और सभी चीज़ों ने देखिएगा ऑयल को रिलीज कर दिया है। इसका मतलब है कि सभी चीज़ जो है बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गई हैं। और अभी से देखिएगा इसका कलर कितना बढ़िया आया है और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हम जो इसमें डालेंगे वो गुनगुना पानी डालेंगे और मैं यहाँ पर इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो पहले हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें बाद में और पानी ऐड कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिएगा ग्रेवी में उबाल भी आ गया है। तो इसमें बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट और फ्लेवर लाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर मीट मसाला। मीट मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और अब इसको भी एक बार हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से mutton curry बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी, एकदम अलग टेस्ट में और अलग फ्लेवर में बनकर तैयार होगी। और अब हम इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए इसमें डालेंगे पूरी एक गांठ लहसुन की। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इसको ऊपर से थोड़ा सा काट दिया है और नीचे से भी इसको अच्छे से साफ कर दिया है। तो इसको हम ग्रेवी में डालेंगे और एक बार अच्छे से देखिएगा इसको ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। तो चलिए अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पर पहले हम इसमें तीन सीटियाँ आने देंगे और उसके बाद हम इसको पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। वैसे तो Mutton का पकना उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है, कोई Mutton जल्दी गल जाता है और कोई थोड़ा टाइम लेता है। जब कुकर का प्रेशर खुद से रिलीज हो जाएगा, जब हम इसके ढक्कन को हटाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा इसका प्रेशर अच्छे से निकल गया है और अब ढक्कन हटाकर देखते हैं। और ये देखिएगा वाओ क्या कलर आया है, कितनी बढ़िया हमारी mutton curry बनकर तैयार हुई है, एकदम सुपर टेस्टी mutton curry बनकर तैयार हुई है। ये देखिएगा बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा Mutton भी पककर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से mutton curry बनाएंगे ना तो इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। और अब आपको दिखाते हैं कि हमारा Mutton पूरी तरीके से पका है या नहीं पका है। और ये देखिएगा कितनी इजीली ये कटकर अलग हो जा रहा है। बहुत ही बढ़िया हमारा Mutton पककर तैयार हुआ है। ये देखिएगा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हमारा Mutton बनकर तैयार हुआ है। इस टाइम पर आप चाहें तो इसमें फ्रेश कटा हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। तो चलिए अब इसे दो मिनट के लिए सेट होने के लिए रखते हैं और उसके बाद हम इसको सर्व करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई mutton curry थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you.